image SEO गाइड्स आपने बेसिक भी देखी होंगी, एडवांस भी देखी होंगी, मैंने इस चैनल पर पब्लिश की हुई हैं, लेकिन सब में बेसिकली एक जैसी चीजें बताते हैं, यानी कि आप इमेज का साइज कम कर दें, उसका फॉर्मेट वेबपी कर दें, उसमें ऑल्ट टेक्स्ट वगैरह ऐड कर दें, दैट्स इट। बट क्या इतना ही होता है? <laughs> वेल, नहीं। प्रोफेशनल एजेंसीज, बड़ी एजेंसीज अपने क्लाइंट की WEBSITE में कुछ ऐसी सीक्रेट चीजें करते हैं उनकी इमेजेस के साथ में, जिससे उनकी इमेजेस ज्यादा बेटर परफॉर्म करती हैं, लेकिन उनके बारे में बताता कोई नहीं है। डोंट वरी, हम बताएंगे आज के इस वीडियो में वो सारा secret stuff. Hello everyone, I am Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net, और आज के इस वीडियो में हम सीक्रेट image SEO की ट्रिक्स और टिप्स को लेकर आए हैं, जिनको मैं एक्सप्लेन करूंगा ताकि आप अपनी WEBSITE के इमेजेस में उन्हें इंप्लीमेंट करें और इमेजेस से ज्यादा ट्रैफिक निकालें, इमेजेस को हाई परफॉर्मिंग एसेट बनाएं। सबसे पहला पॉइंट है इमेज स्ट्रक्चर डेटा। यस, आपने बहुत सारे टाइप का स्ट्रक्चर डेटा अपनी WEBSITE पर डाला हुआ है, आपने वीडियो के लिए स्ट्रक्चर डेटा डाला है, आपने पेज के लिए डाला हुआ है, आपने लोकल बिजनेस के लिए, रिव्यू के लिए, प्रोडक्ट के लिए डाला हुआ है, लेकिन क्या आपने इमेज टाइप का स्ट्रक्चर डेटा कभी यूज किया है? टूथपेस्ट में नमक होता है, लेकिन फिर भी इमेज टाइप का स्ट्रक्चर डेटा कोई भी PLUGIN प्रोवाइड नहीं करता है। अगर आप technical SEO डॉट कॉम के टूल पर ही जाएं, जिसको मैंने कई बार रेकमेंड किया हुआ है, इसमें आपको वीडियो मिलता है बट इमेज नहीं मिलता है, लेकिन इमेज टाइप का स्ट्रक्चर डेटा google सपोर्ट करता है, ये उनकी ऑफिशियल लिस्ट के अंदर है। इमेज टाइप के स्ट्रक्चर डेटा के जरिए ना सिर्फ आप google को इमेज का लिंक प्रोवाइड करते हैं, बल्कि आप उसे इमेज के लाइसेंस के बारे में भी बताते हैं, कहां से इमेज का लाइसेंस लिया जाता है, किसने बनाया था उस इमेज को, वो पर्सन था या ऑर्गेनाइजेशन था, और उस पर्सन या ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या है। ये सारी इंफॉर्मेशन इमेज टाइप के स्ट्रक्चर डेटा के अंदर होती है। इमेज टाइप का जो स्ट्रक्चर डेटा है, ये जब आप अपनी इमेज के साथ में प्रोवाइड करते हैं तो google को ज्यादा कॉन्फिडेंट फील होता है आपकी इमेज को google के इमेज सर्च रिजल्ट्स में दिखाने में। इससे आपकी इमेजेस google के सर्च रिजल्ट्स में, इमेज सर्च रिजल्ट्स में ज्यादा टॉप पर दिखाई देती हैं। बहुत सारी ऐसी क्वेरीज होती हैं जिसमें google टॉप में सिर्फ इमेज टाइप के सर्चेस को ही दिखाता है। यहां पर कोई भी फीचर स्निपेट नहीं दिखाया जाता है, लेकिन इमेजेस का कैरोसेल दिखाते हैं। और अगर आप इस ट्रिक को यूज करते हैं तो आपकी इमेजेस भी इस कैरोसेल में ऊपर टॉप में दिखाई जा सकती हैं, जिससे आपकी WEBSITE को ज्यादा ट्रैफिक मिल सकता है। नाउ अनफॉर्चुनेटली अभी ऐसे बहुत सारे टूल नहीं है जो इमेज टाइप की स्कीमा डेटा को जनरेट करने में आपकी हेल्प करते हो, लेकिन अगर आपकी एक कस्टम कोडेड WEBSITE है तो आप अपने डेवलपर से बात करके ये जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है इमेज स्ट्रक्चर डेटा का टेम्पलेट, इस तरह के टेम्पलेट में अपनी इमेजेस के साथ में स्ट्रक्चर डेटा को ऐड करा सकते हैं। अगर आपकी एक WordPress website है तो आप रैंक मैथ के जो कस्टम स्कीमा डेटा वाला ऑप्शन होता है उसको यूज करके अपनी WEBSITE में इमेजेस के साथ में इमेज टाइप का स्ट्रक्चर डेटा ऐड कर सकते हैं। अगर आपकी इमेजेस अपनी खुद की खींची हुई है, अपनी खुद की जनरेट की हुई है, तो आप इमेज के लिए इस लाइसेंसिंग को क्लेम कर सकते हैं, जिससे आपकी WEBSITE की इमेजेस को कोई चुरा कर यूज ना करे। कल को अगर ऐसा होता भी है तो आप उससे अपनी इमेजेस को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। नाउ चाहे आप लाइसेंसिंग के लिए बहुत ज्यादा केयर करें या ना करें, लेकिन इमेज स्ट्रक्चर डेटा को यूज करके आप अपनी WEBSITE की इमेजेस को इमेज के सर्च रिजल्ट्स में ज्यादा ऊपर पुश कर सकते हैं और अपने कंपेटिटर को वहीं पर बीट कर सकते हैं। नाउ I know आपको सीक्रेट image SEO सीखने में बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन बेसिक और एडवांस image SEO को भूल नहीं जाना है। अगर आप बेसिक और एडवांस इमेज की जो चीजें हैं उन्हें भूल जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप इमेज पे ऑल्ट एट्रीब्यूट को नहीं ऐड कर रहे हैं, इमेज को हल्का नहीं कर रहे हैं, लाइट नहीं कर रहे हैं, इमेज के जो कस्टम डायमेंशन होते हैं उनको नहीं ऐड कर रहे हैं, तो ये सारी जो सीक्रेट image SEO वाली टिप्स हैं ये आपके काम नहीं आएंगी। इसीलिए बेसिक और एडवांस को कवर रखना बहुत जरूरी है। नाउ अगर आप image SEO की इन बेसिक और एडवांस चीजों के ऊपर बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर सकते हैं तो आपको सिर्फ एक PLUGIN इंस्टॉल करना है, airlift. इस PLUGIN की खासियत यह है कि आपको किसी भी सेटिंग को सीखने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ PLUGIN को इंस्टॉल करना है, एक्टिवेट करना है और इसके बाद आपकी WEBSITE के लुक, उसके स्ट्रक्चर, उसके प्लगइन्स को देखकर ये PLUGIN अपने आप ही आपकी WEBSITE पर सारे ऑप्टिमाइजेशन को कस्टम तरीके से करेगा और आपकी WEBSITE को फास्ट कर देगा। और आप इसके डैशबोर्ड में देख सकते हैं कि इमेज की स्पीड पहले क्या थी, बाद में क्या है, सब कुछ आपके सामने कस्टम तरीके से आएगा और ये फ्री है। यूज कैसे करना है ये जानने के लिए हमारी गाइड है, इसका लिंक आपको टॉप राइट कॉर्नर में दिखाई दे रहा होगा, आप जाकर इसे देखें, सीखें, यूज करें ताकि आपकी WEBSITE फास्ट हो। नाउ अब वापस आ जाते हैं सीक्रेट image SEO के ऊपर। पॉइंट नंबर दो, टेक्स्ट सराउंडिंग द इमेजेस, यानी कि आपके इमेजेस के आसपास क्या टेक्स्ट यूज किया जा रहा है। अगर आपको ये पॉइंट समझ में नहीं आए तो मैं आपको थोड़े मिनट पीछे लेकर चलता हूं। जब ये इमेजेस आपको दिखाई दी तो आपके दिमाग में क्या आया कि जो मैं बोल रहा हूं उससे ये इमेज कैसे रिलेट करती है। नाउ सोचिए google के बॉट को ये शौक पूरे टाइम मिलता रहता है आपकी WEBSITE को विजिट करते टाइम। आप अपनी WEBSITE के होम पेज पर कंपनी की हिस्ट्री के बारे में बात कर रहे होते हैं और अचानक से वहां पे सीईओ का फोटो आ जाता है। आप अपने सर्विसेज के सेक्शन में यूजर को लेकर जाते हैं, वहां पर आप अपनी सर्विसेज को एक्सप्लेन कर रहे हैं और अचानक से बीच में कोई जीआईएफ आ जाता है या कोई भी अनरिलेवेंट इमेज वहां पर आ जाता है, कोई स्टॉक इमेज आ जाता है। इन सारी इमेजेस का आपके प्रोडक्ट के साथ में या जो भी उस पेज पर टेक्स्ट है उसके साथ में क्या लेना देना है। हमेशा याद रखिए कि जब भी आप किसी इमेज को, चाहे वो किसी भी शेप में किसी भी साइज में यूज की जा रही है, जब भी आप पेज पर यूज करते हैं तो उस इमेज के आसपास जो टेक्स्ट है वो उस इमेज को इंट्रोड्यूस करता हो। इमेज को कहीं पर भी पेस्ट करने से पहले दो लाइन तीन लाइन ऊपर आप उस इमेज से रिलेटेड कुछ बताना शुरू करें। अगर आप किसी पर्सन का फोटो यूज करने जा रहे हैं तो उस इमेज के आसपास दाएं बाएं ऊपर नीचे जहां पर भी स्पेस है थोड़ी बहुत बात करें कि आखिर ये इमेज किसके बारे में है, किसकी है इमेज। google को अंतर्यामी समझना गलत हो जाएगा, अपने यूजर को अंतर्यामी समझना गलत हो जाएगा। आप उस इमेज के बारे में थोड़ी बहुत बातें करना शुरू करें जिससे google बॉट को थोड़ा रेफरेंस मिले कि भाई आखिर इस इमेज के अंदर क्या है और वो आपके पेज से रिलेट कैसे करता है। इंट्रोडक्शन बहुत जरूरी है। Point number three, create custom images. जब से ये स्टॉक इमेजेस सस्ती हुई हैं, फ्री पिक का subscription ten dollar fifteen dollar a month हो गया है, हर कोई स्टॉक इमेज की WEBSITE को या तो साइन अप करके वहां से इमेजेस को निकाल कर यूज कर लेता है या फिर you know जो अनस्प्लैश या प्लेक्सस जैसी वेबसाइट्स हैं जहां पर आप फ्री में स्टॉक इमेजेस को निकाल सकते हैं, वहां से स्टॉक इमेजेस को निकाल कर यूज करते हैं। कोई भी इमेज को कस्टम बनाना नहीं चाहता है, लेना नहीं चाहता है, and that is a problem. Google stock images के ओरिजिन को समझता है। google को पता है अच्छी तरीके से कि ये स्टॉक इमेज है। स्टॉक इमेज चाहे जितनी फैंसी दिखाई दे, google को पता है कि ये स्टॉक इमेज है, इसका बिजनेस से कोई लेना देना नहीं है। सो वो इमेज आपके बिजनेस की इमेज को उसकी रेपुटेशन को बढ़ाने में कोई हेल्प नहीं करती है। google की नजर में आपकी WEBSITE उससे अच्छी दिखना नहीं शुरू हो जाती है। अगर आप अपने बिजनेस की, अपनी WEBSITE से रिलेटेड प्रोडक्ट्स की, सर्विसेज की यूनिक फोटोज लेते हैं, खुद से बनाते हैं उन्हें, तो आपकी WEBSITE के परफॉर्म करने के ज्यादा चांसेस हो जाते हैं। जितने भी मीडियम टू बिग बिजनेसेस हैं वो हमेशा इसीलिए अपने एम्प्लॉयज की, अपनी खुद की इमेजेस के ऊपर फोकस करते हैं, उनको यूज करते हैं ताकि कहीं पर भी google बॉट को स्टॉक इमेजेस उनकी WEBSITE के साथ में देखने को ना मिले। आपका बिजनेस चाहे जिस टाइप का हो, चाहे जिस इंडस्ट्री में हो, हमेशा आप थोड़ी बहुत फोटोज को, यूनिक फोटोज को लेकर यूज कर सकते हैं। अगर आप एक ई कॉमर्स स्टोर ओनर हैं तो आपको और ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है, कहीं ऐसा ना हो कि आप मैन्युफैक्चर की दी हुई उन्हीं इमेजेस को यूज कर रहे हैं जो बाकी सारे लोग अपनी WEBSITE पर यूज कर चुके हैं। इससे आपकी WEBSITE पर इंडेक्सिंग की प्रॉब्लम चालू हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है क्रिएट फॉर मोबाइल, यानी कि आपको अपनी इमेजेस को मोबाइल के लिए प्लान करने की जरूरत है। हम लोगों ने google के पुश करने के बाद अपनी वेबसाइट्स को मोबाइल रिस्पॉन्सिव बना लिया है, लेकिन इमेजेस को अभी भी मोबाइल रिस्पॉन्सिव नहीं बनाते हैं, क्योंकि डिजाइनर्स वेबसाइट्स को डेस्कटॉप पर डिजाइन करते हैं और डेस्कटॉप पर जब वो WEBSITE को डिजाइन कर रहे होते हैं तो किसी भी इमेज को लगाने के लिए वो हमेशा लैंडस्केप मोड को यूज करते हैं, बिकॉज लैंडस्केप मोड में इमेज डेस्कटॉप पर ज्यादा अच्छी दिखाई देती है। डेस्कटॉप का मॉनिटर लैंडस्केप मोड पर होता है, लेकिन जब यूजर उस लैंडस्केप वाली फोटो को अपने मोबाइल पर देखता है तो कैसी दिखाई देती है? कुछ इस तरह से, छोटा हो गया सब कुछ, क्लियर कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, इस इंसान को पहचानना मुश्किल हो जाता है। इसीलिए WEBSITE की जो इमेजेस हैं वो ज्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं करती हैं। तो जब आप अपनी WEBSITE पर इमेजेस को लगा रहे हैं तो देखिए कि वो मोबाइल पर कैसी लगने वाली है। आप एक ही इमेज के दो वर्जन यूज कर सकते हैं। डेस्कटॉप पर जो इमेज दिखाई दे रही है वो भले ही लैंडस्केप मोड पर दिखाई दे, लेकिन जब वो मोबाइल पर आए तो वो जो इमेज है उसका इंपॉर्टेंट पार्ट है वो पोर्ट्रेट स्टाइल में आपको दिखाई देना चाहिए, यूजर को दिखाई देना चाहिए, जिससे जब वो इमेज आपकी मोबाइल WEBSITE पर देखी जाए तो ज्यादा बेटर तरीके से दिखाई दे। सो, अगर आप अपनी इमेजेस को चाहते हैं कि वो ज्यादा बेटर परफॉर्म करे तो स्क्वायर शेप में या तो अपनी WEBSITE पर यूज करें या फिर पोर्ट्रेट मोड में यूज करें, जिससे वो मोबाइल फ्रेंडली हो। इमेजेस को भी मोबाइल फ्रेंडली बनाना है। Next point is avoid text in images. ये एक बहुत कॉमन मिस्टेक है। हम लोग, बहुत सारे क्रिएटर्स, बहुत सारे WEBSITE क्रिएटर्स अपनी इमेजेस के अंदर कुछ टेक्स्ट ऐड करते हैं और इसके बाद जब हम उस इमेज को अपनी WEBSITE पर यूज करते हैं तो अगेन उसी टेक्स्ट को रिपीट कर देते हैं, and this kind of repetition is bad. अगर आप एक इन्फोग्राफिक बना रहे हैं तो इन्फोग्राफिक के अंदर वो टेक्स्ट यूज करें जो आप WEBSITE के अंदर दोबारा से रिपीट करने नहीं वाले हैं। अगर आपको बना बनाया कोई इन्फोग्राफिक मिलता है तो हमेशा मेक श्योर कि आपकी WEBSITE पर जो टेक्स्ट है वो इन्फोग्राफिक वाले टेक्स्ट को रिपीट ना करे, बल्कि उसे एक्सप्लेन करे। हम सभी जानते हैं कि google को रिपीटेड कंटेंट अच्छा नहीं लगता है। अगर आप पेज पर एक पैराग्राफ को दो बार रिपीट करते हैं तो आपके पेज की क्वालिटी डाउन होगी। सिमिलरली आपके इमेज पर जो भी टेक्स्ट यूज किया गया है, अगर आप उसे दोबारा WEBSITE पर as it is text format में भी रिपीट कर रहे हैं तो आपके पेज की क्वालिटी डाउन होगी। तो हमेशा मेक श्योर कि आप इमेजेस में कम से कम टेक्स्ट को यूज करें। अगर इमेज में टेक्स्ट होगा ही कम तो आपकी WEBSITE के कंटेंट में उसके रिपीट होने के चांसेस खत्म हो जाएंगे। लास्ट पॉइंट इज अलाइनमेंट. अपनी इमेजेस का अलाइनमेंट बहुत स्ट्रेटेजिक तरीके से करना चाहिए। हम WEBSITE में इमेजेस को क्यों यूज करते हैं? आई I mean mean, अगर हमें पता है कि सारी इमेजेस जो है वो WEBSITE के साइज को बढ़ाती हैं, स्पीड को कम करती हैं, तो फिर हम इमेजेस को क्यों यूज करते हैं? बिकॉज इमेजेस टेक्स्ट से हमें थोड़ा सा रिलीफ देती हैं। जब आप लगातार एक बहुत लंबी सी वॉल ऑफ टेक्स्ट पढ़ रहे होते हैं तो अचानक से आंखें थकने लगती हैं, आप बोरिंग फील करने लगते हैं, बीच में एक इमेज आ जाती है, थोड़ा सा इंसान को आंखों को रेस्ट देने का मौका मिल जाता है और इमेज बेटर तरीके से हम समझ पाते हैं। लेकिन जब आप इमेजेस को एक ही फॉर्मेट में बार बार यूज कर रहे होते हैं, एकदम या तो मिडिल ऑफ द रो में यूज कर रहे हैं या राइट अलाइनमेंट में यूज कर रहे हैं, तो फिर से वो बोरिंगनेस आना शुरू हो जाती है। आप एक टेक्स्ट पढ़ रहे हैं जो कि लेफ्ट अलाइन है, बीच में इमेज आती है जो सेंटर लाइन है, और देन इसके बाद फिर से अगेन टेक्स्ट आता है लेफ्ट लाइन और फिर से इमेज आती है सेंटर लाइन। ये बोरिंग नहीं है तो और क्या है? हमेशा चाहे डेस्कटॉप मोड हो या मोबाइल मोड हो, आप इमेजेस को स्ट्रेटेजिकली प्लान करें, स्ट्रेटेजिकली अलाइन करें। अगर पहली इमेज लेफ्ट अलाइन आई है, सेकंड इमेज को आप राइट अलाइन कर सकते हैं, थर्ड इमेज को आप सेंटर अलाइन कर सकते हैं, फिर से अगेन लेफ्ट राइट सेंटर या फिर लेफ्ट सेंटर राइट, जिससे इमेजेस का एक फ्लो बने, यूजर की जो रीडर है उसकी आंखों को थोड़ा सा एक्सरसाइज मिले, उसे बोरिंग कम फील होगा। ये एक यूएक्स का पार्ट है, लेकिन अगर आपकी WEBSITE का यूएक्स इंप्रूव होगा तो SEO भी इंप्रूव होगा। सो अपनी इमेजेस के अलाइनमेंट को थोड़ा सा फ्लूइड बनाएं ताकि यूजर पढ़ते टाइम बोर ना हो, आपकी इमेजेस को और इंटरेस्ट से देखे, थोड़ा सा सरप्राइज मिले, कभी इमेजेस लेफ्ट में, कभी सेंटर में, कभी राइट में, और इस तरह से आपकी इमेज का SEO और ज्यादा इंप्रूव होगा, WEBSITE का ट्रैफिक ज्यादा बेटर हो जाएगा। सो ये है वो image SEO की ट्रिक्स और टिप्स जिनको हर बड़ी एजेंसी, प्रोफेशनल एजेंसी अपनी WEBSITE पर यूज करती है, अपने क्लाइंट्स की WEBSITE पर यूज करती है, बताती नहीं है। इन्हें आपने यूज किया है, इन सारी चीजों को आपने एक्सपीरियंस किया है। जब आप एक अच्छी WEBSITE पर जाते हैं तो आप बहुत सेटिस्फाइड फील करते हैं, आपको उस WEBSITE को देखने में मजा आता है। लेकिन क्योंकि किसी ने कभी भी आपको टिप्स की तरह बताया नहीं है, किसी भी क्लास में आपने पढ़ा नहीं है, इसीलिए आप उसे खुद से यूज नहीं कर पाते हैं। सो अभी आपको जाना है अपनी वेबसाइट्स पर और WEBSITE पर इन सारे एलिमेंट को यूज करना है, थोड़ा अलाइनमेंट को शेकअप करना है, इमेजेस को ज्यादा यूजफुल बनाना है ताकि google इमेज से आपकी WEBSITE को मिलने वाला ट्रैफिक भी बढ़े। और अगर आपने हमारी google सर्च कंसोल सीरीज को देखा है तो आपको पता है अच्छी तरीके से कि आप कहां से इमेज से आने वाला ट्रैफिक मॉनिटर कर सकते हैं, उसे देख सकते हैं। जिन लोगों ने नहीं देखा है उनके लिए इस playlist का लिंक टॉप राइट कॉर्नर में दिखाई दे रहा होगा। सो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और खास टिप या फिर ट्रिक के साथ में। तब तक सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from AmitTiwari.net and I will see you next time. Take care.